Ranveer Singh साहब को Padmaavat में खिलजी वाले किरदार के बाद तारीफों पे तारीफें मिल रही है, लेकिन जनाब इन्हीं Ranveer Singh साहब ने हाल ही में एक इंटरव्यू में कुछ ऐसे इंसिडेंट शेयर किए हैं जिन्हें सुनने के बाद आपको भी यही लगेगा कि Ranveer Singh खिलजी के किरदार में पागल हो गए थे। शूटिंग के बाद भी लोगों पर हमला कर देते थे Ranveer Singh. जी हाँ, नमस्कार, मैं हूं अभिषेक, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल FilmiBeat पर। किसी फिल्म में निभाया गया कोई भी किरदार किसी भी एक्टर पर कब हावी हो जाए, इसका अंदाजा आप Ranveer Singh साहब के Alauddin Khilji वाले किरदार से लगा लीजिए। फिल्म Padmaavat में खिलजी के रोल के लिए उनकी की गई मेहनत साफ दिखती है, लेकिन उसका साइड इफेक्ट Ranveer Singh साहब को झेलना पड़ा। उन्होंने कहा कि खिलजी के कैरेक्टर ने उनकी असल जिंदगी को बहुत प्रभावित किया। मेरे द्वारा किए जाने वाले स्वाभाविक प्रतिक्रियाओं पर इसका असर देखने को मिला। मैं खिलजी के रोल में इस कदर घुस गया था कि मैंने लोगों पर शारीरिक रूप से हमला करना शुरू कर दिया था। वो आगे कहते हैं कि off camera एक बार सेट पर अजीब सा वाकया हुआ, जब कोई गलती करता था तो मैं खिलजी की तरह ही उस पर गुस्सा होता था और उस पर शारीरिक रूप से हमला करने के लिए तैयार हो जाता था। फिर कुछ सेकंड के बाद मुझे इस बात का एहसास होता कि ये रियल नहीं है, मैं ये क्या कर रहा हूँ। अचानक से ऐसा कुछ होता कि मैं खिलजी जैसा बर्ताव करने लगता। मैं Ranveer Singh ना रहकर खिलजी के रोल में आ जाता था। और इसी फिल्म की जब आखिरी शूटिंग हुई, जब इसकी शूटिंग पूरी तरीके से खत्म हुई, तो Ranveer Singh ने इसे सेलिब्रेट किया, क्योंकि उन्होंने खुद कहा कि फिल्म की शूटिंग के दौरान के आखिरी 45 से 47 दिन उनके लिए सबसे बुरे थे। शूटिंग के दौरान उन्हें फिजिकली चैलेंज का सामना करना पड़ता था। शूटिंग शुरू होने के बाद वो काफी दबाव में थे, क्योंकि उन्हें एक साथ कई चीजें करनी थी। Shahid Kapoor से युद्ध करना था। खली बली गाने के दौरान उन्होंने ये भी महसूस किया कि जैसे उनके पैर ही ना हो, सुन्न पड़ गए थे Ranveer Singh के पैर। जौहर सीन के बारे में भी Ranveer Singh ने हाल ही में बताया था कि उस वक्त इतनी गर्मी में 12 किलो का कॉस्ट्यूम पहनकर इतनी हैवी एक्टिंग करना उनके लिए बहुत मुश्किल हो गया था। वो बेहोश हो जाते थे, उन्हें बार-बार उल्टी करनी पड़ती थी, इतने परेशान होने लग गए थे। तो इस तरीके से Ranveer Singh साहब ने हाल ही में एक इंटरव्यू में ये सारी बातें शेयर की है कि किस तरीके से खिलजी कैरेक्टर उन पर हावी हो गया था और वो असल लाइफ में भी लोगों पर हमला करने को उतारू हो जाते थे। पर अब खिलजी के किरदार से पूरी तरीके से बाहर आकर Ranveer Singh काफी खुश हैं और अपनी इस परफॉर्मेंस को भी काफी इंजॉय कर रहे हैं। लोगों की इतनी तारीफें जो मिल रही है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। बॉलीवुड और टेलीविजन की दुनिया से जुड़ी ऐसी ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल FilmiBeat को।